नमस्ते, मैं हूँ रेणुका। तो आप सबका मेरे चैनल Renuka real vlog में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैं आपको घर में दूध से Paneer kaise banate hai तो इसकी रेसिपी बताने वाली हूँ। बट उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ नीचे वाला लाल सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए। तो दूध से पनीर बनाने के लिए फ्रेंड्स सबसे पहले आपको एक आधा लीटर दूध लेना है। तो उसके बाद आपको एक आधा नींबू लेना है। फिर उसके बाद फ्रेंड्स आपको गैस को ऑन करना है और गैस पे आपको दूध गर्म करने के लिए रखना है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको दूध को उबालने तक अच्छे से गर्म करना है। तो फ्रेंड्स अभी ये दूध पूरी तरह से उबल चुका है तो अभी मैं गैस को बंद कर देती हूँ। फिर उसके बाद फ्रेंड्स आपको उस गर्म दूध में उस आधे नींबू का रस डालना है। तो उसके बाद फ्रेंड्स आपको उस गर्म दूध में उस नींबू का रस डालना है। तो ये देखिए अभी उस दूध का पनीर बन चुका है। तो फ्रेंड्स मैंने पहले से ही एक आधे लीटर दूध का पनीर बना के रखा था। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने दूध का पनीर बना के रखा है। तो उसके बाद फ्रेंड्स आपको ये ऐसा एक जाली का कापड़ लेना है। अगर आपके पास जाली का कापड़ नहीं है तो आप सादा कापड़ भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो उसके बाद आपको एक बर्तन लेना है। फिर उसके बाद आपको उस बर्तन के ऊपर उस जाली के कापड़ को ऐसे रखना है। तो ये देखिए, तो ये देखिए मैंने उस कापड़ को इस बर्तन में ऐसे डाल दिया है। तो अभी मैं उस पनीर वाले दूध को इसमें डालने वाली हूँ। तो अभी मैंने उस कपड़े में उस पनीर वाले दूध को पूरा डाल दिया है। तो अभी हमें इस पनीर में से उस वेस्ट पानी को पूरा दबा दबा के निकालना है। तो ये देखिए आपको ऐसे उस वेस्ट पानी को उस पनीर में से पूरा निकाल देना है। अभी मैंने उस पनीर में से उस वेस्ट पानी को पूरा निकाल दिया है। तो ये देखिए हमारा पनीर बन चुका है। तो आप ऐसे ही घर में दूध से आसानी से पनीर बना सकते हो। तो उसके बाद फ्रेंड्स आपको इस पनीर को फ्रिज में सेट करना है और इसके छोटे-छोटे पीसेस बना लेने हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स, तो फिर से मिलते हैं और एक नए वीडियो में। तो thanks friends watching my video.